बुरी तरह से मुकाबला हारने के बाद न्यूजीलैंड के कप्तान केन Williamson ने इस खिलाड़ी पर ठोका हार का ठीकड़ा। दुश्मन होते हुए भी सूर्य कुमार के लिए कहा कुछ ऐसा जिसने जीता है 130 करोड़ भारतवासियों का दिल। केन Williamson की ये बातें सुनकर आप भी हो जाएंगे उनके फैन। तो बताएंगे आपको इस वीडियो में क्या कुछ कहा है न्यूजीलैंड के कप्तान केन Williamson ने Suryakumar Yadav की ताबड़तोड़ पारी के बाद। उससे पहले आपको बता देते हैं कैसा रहा मुकाबले का हाल। पहले न्यूजीलैंड ने टॉस जीतकर किया गेंदबाजी का फैसला, जिसके जवाब में बल्लेबाजी करने उतरी भारतीय क्रिकेट टीम में, जहां ऋषभ पंत, श्रेयस अय्यर पूरी तरह से फ्लॉप रहे तो ईशान किशन ने 36 रन बनाए, लेकिन सूर्य कुमार के ताबड़तोड़ 111 रनों की बदौलत भारत को एक सौ इक्यानवे का बढ़िया टोटल बोर्ड पर देखने को मिला, जिसके चलते एक सौ बानवे का लक्ष्य मिला था न्यूजीलैंड को। उसके जवाब में भारतीय गेंदबाजों का जादू इतना बेहतरीन चला कि हर एक गेंदबाज को लगभग विकेट मिला। दीपक हुड्डा ने अपने नाम चार सफलताएं की, जबकि दो दो सफलताएं मिलती हैं यहां से मोहम्मद सिराज और युजवेंद्र चहल को। सुंदर और सिराज को भी मिली एक एक विकेट, लेकिन उसके जवाब में न्यूजीलैंड के बल्लेबाज पूरी तरह से ध्वस्त होते हुए नजर आए, जहां 19 ओवर से पहले मात्र 126 पे सिमट गई न्यूजीलैंड की गाथा। इसके अंदर सबसे ज्यादा रन्स बनाए बावन गेंदों में कप्तान केन Williamson ने इकसठ, लेकिन उसके बाद जहां पोस्ट मैच प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके अंदर केन Williamson ने Suryakumar Yadav की तारीफ में कुछ ऐसे राग अपनाए हैं जिसको सभी भारतवासी इस समय खूब पसंद कर रहे हैं। आपको बता दिया जाए, केन Williamson ने पोस्ट मैच प्रेस कॉन्फ्रेंस में यही कहा कि सूर्य कुमार की पारी इस दुनिया की सबसे ज्यादा बेहतरीन थी, ये उन चुनिंदा नॉक्स में से एक है जो मेरे लिए सबसे बेहतरीन है। कुछ ऐसे शॉट्स उन्होंने खेले जो मैंने आज से पहले कभी देखे नहीं थे और ये पारी Suryakumar Yadav की अविश्वसनीय है। इससे पहले भी जब सीरीज शुरू होने वाली थी तब भी स्काई की तारीफ कर रहे थे केन Williamson, और उसी तरह से आज ऐसा बेहतरीन परफॉर्मेंस करके दिखाया है Suryakumar Yadav ने कि दुश्मन कप्तान होते हुए भी केन Williamson ने जीता है सभी भारतवासियों का दिल। क्या कुछ आपका कहना है केन Williamson के इस बयान के बारे में? दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में, और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।